ठंडी का मौसम और शाम के टाइम मिल जाए गर्मा गर्म चीजी से ये मिनी समोसे और साथ में हो एक कप चाय का तो खा के मज़ा ही आ जाए। आज ऐसी ही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आप देख सकते हैं कि ये कितनी चीज़ी लाजवाब दिखाई दे रही है और इसे बनाना बेहद ही आसान है। तो सुबह ही मैंने आलू के परांठे बनाए थे, दो आलू मेरे पास रखे थे। जैसे ही शाम को चाय का टाइम हुआ तो साथ में कुछ खाने का भी मन हुआ, तो मेरे को याद था कि दो आलू रखे हुए हैं, तो आलू से फटाफट क्या बनाऊं, ब्रेड भी रखी हुई थी तो क्यों ना ब्रेड के मिनी समोसे बना लिए जाए। तो सबसे पहले ना मैंने आलू को छील लिया है। तो आजकल जो मार्केट में आलू आ रहे हैं तो बहुत अच्छे से वो छिल नहीं रहे हैं, कहीं से छिला गया कहीं से नहीं छिला गया, क्योंकि नए वाले आलू इतने अच्छे से छीले नहीं जाते। तो जैसे आपसे छीले जाएं वैसे आपने छील लेने हैं और वैसे ही मैंने भी छील लिए, कोई बहुत ज़्यादा पैनिक नहीं लिया कि अच्छे से छिलका नहीं उतरा, ना भी उतरे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। तो दोनों आलू को मैंने अच्छे से छील लिया है। और तो यहाँ पे मैंने ले ली है ब्रेड जो कि थोड़ी ही बची हुई थी और आज मैंने इनका कुछ बना लिया, अच्छा किया क्योंकि इनकी एक्सपायरिंग डेट भी आ गई थी, नहीं तो ये एक्सपायर ही हो जाती। आलू को अच्छे से मैंने मैश कर लिया था और यहाँ पे मैंने हाथ से ही आलू को मैश किया था क्योंकि समोसे में ना हाथ से मैश किया हुआ आलू ज़्यादा अच्छा लगता है। एकदम से यदि आप मैश कर दोगे ना तो मतलब वो अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। और आपने बहुत ज़्यादा ओवर कुक भी नहीं करना आलू को, मतलब बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, नहीं तो फिर एकदम से मैसी सा हो जाएगा। पैन में रख दिया है घी गर्म होने के लिए। आप चाहें तो यहाँ पे कुकिंग ऑयल भी यूज कर सकते हैं। और जैसे ही घी गर्म हुआ मैंने इसमें डाल दिया है आधा छोटा चम्मच जीरा। साथ में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ साबुत धनिया। ये ना साबुत धनिया समोसे में बहुत ही टेस्टी लगता है, मेरे को तो बहुत टेस्टी लगता है। अच्छे से मैंने इसको थोड़ा सा हथेली में मसल के डाल दिया है ताकि वो फूट जाए, धनिया की दो फाड़ हो जाए। साथ में डाल दी थी कस्तूरी मेथी और हल्दी पाउडर ताकि हल्दी अच्छे से भून जाए। ऐड कर देंगे हमारा मैश किया हुआ आलू। तो ये मसाला ना बहुत ही जल्दी बनके रेडी हो जाएगा क्योंकि आलू तो पहले ही हमारा बॉईल किया हुआ है। तो आज और हाँ, आप चाहें तो यहाँ पे मटर भी डाल सकते हो। माना कि मटर का सीज़न है लेकिन हर चीज़ में मटर डालना ज़रूरी थोड़ी ना है। आलू मटर बना लो, गोभी मटर बना लो, कभी गाजर मटर बना लो। तो आज हम मटर नहीं डालेंगे, आज मैं इसमें डालने वाली हूँ चीज़। तो पहले मसाले ऐड कर देंगे। एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे डाल दिया है नमक, रेड चिल्ली पाउडर और धनिया पाउडर। साथ में मैंने डाल दिया है हरा धनिया। तो हरी मिर्ची भी मैंने नहीं डाली थी क्योंकि बच्चों ने खाना था। आप चाहें तो यहाँ पे हरी मिर्ची भी डाल सकते हो, अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप मसाले ऐड कर सकते हो। खटाई के लिए मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ नींबू का रस, या फिर कभी-कभी ना अमचूर पाउडर भी डाल देती हूँ, लेकिन जब नींबू रखा होता है तो नींबू ही डाल देती हूँ। इससे ना काफ़ी अच्छा खट्टा चटपटा टेस्ट हमारा आ जाएगा। बीज अच्छे से निकाल देने हैं ताकि यदि बीज आ गए मुंह में तो बीज एकदम से कड़वे लगेंगे और पूरा समोसे का टेस्ट ही ख़राब हो जाएगा। अच्छे से मिक्स कर देते हैं तो हमारा ये समोसे का मिक्सचर बनके हो गया है रेडी। गैस को मैंने कर दिया है बंद। चीज़ हमें अभी नहीं डालेंगे क्योंकि सब कुछ गर्म है। अभी हमने चीज़ इसमें डाल दी ना तो चीज़ एकदम से मेल्ट हो जाएगी। जैसे ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें चीज़ ऐड करेंगे। और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ओरिगेनो या फिर आप पिज़्ज़ा सीजनिंग जो भी आप इसे बोलते हो। टोटल इसे डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और गैस पे कुकर में मैंने रखे हैं भुट्टे बॉईल होने के लिए। मंडी से लाए हुए थे तो मैंने साथ में उनको भी बॉईल होने के लिए रख दिया था। तो कभी तो आंच पे ऐसे ही सेक लेती हूँ और कभी मैं बॉईल भी करती हूँ क्योंकि बॉईल किए हुए बच्चों को ज़्यादा अच्छे लगते हैं। यहाँ पे जो मैंने ब्रेड ले ली थी और ब्रेड की जो साइड कॉर्नर है ना उसे निकाल देना है। और अब आप सोचेंगे कि साइड कॉर्नर मैंने वेस्ट कर दी है, तो ऐसा नहीं है। मैं कभी चाहूँ तो इनके ब्रेड क्रम्स बना लेती हूँ और वेस्ट कुछ भी नहीं जाता है। मेरे घर पे रोज़ घर के आगे गाय आती है, मैं जो भी खाने पीने की जो भी चीज़ें बचती है, रोटी निकालती हूँ या कुछ रोटी बचती है, सब मैं गाय को देती हूँ। और गौशाला गौशाला वाला भी आता है डेली रोटी आटा लेने के लिए। तो अब हमें चाहिएगा बेलन और एक एक सीट को हमने अच्छे से यहाँ पे इसको मतलब चपटा कर देना है एकदम से। इसे एकदम से चपटा करना ज़रूरी है, नहीं तो आपके समोसे की शेप अच्छी नहीं बनेगी। तो थोड़ा नज़दीक से आप देख लीजिए कि अच्छे से आपने इसको चपटा करना है। ऐसे ही आपने सभी सीटें बना के रेडी कर लेनी है। तो सभी सीटें बन के हो गई है रेडी। अब हमने क्या करना है, सभी सीटों को बीच में से काट लेना है समोसे की शेप देने के लिए। आप चाहें तो कोई और शेप भी दे सकते हैं, लेकिन आज हम Mini Samosa बना रहे हैं तो Mini Samosa की शेप तो देंगे ना। तो सबको मैंने बीच में से काट लिया है। तो ये सीट भी हमारी बनके हो गई है रेडी। तो चलिए अब अपनी नेक्स्ट प्रोसीजर करते हैं। तो यहाँ पे ना आलू का मसाला भी ठंडा हो गया था और यहाँ पे मैंने दो चम्मच एक कटोरी में ले लिया है दो चम्मच मैदा और एक कटोरी में ले ली है मैंने चीज़। मैदे में थोड़ा सा मैंने डाल दिया है पानी और इसे अच्छे से घोल दिया है। तो यहाँ पे हमने मैदे और पानी का एक गाढ़ा सा घोल रेडी करना। एकदम से आपने ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो फिर आपको और फिर मैदा यहाँ पे डालना पड़ेगा। गाढ़ा सा घोल रेडी हो गया है और इसे रख देते हैं साइड में। यहाँ पे अब हम जो हमने मसाला रेडी किया है ना आलू वाला, इसमें हम डालेंगे चीज़। तो चीज़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हो। जो ये चीज़ वाले होते हैं ना बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं। यहाँ पे मैंने चीज़ ले ली है और अच्छे से मिक्स भी कर लिया, लेकिन इसे चम्मच से तो अच्छे से हो ही नहीं रहा था, तो हाथ से मैंने इसको अच्छे से मैश कर लिया था।
और अब हम रेडी करेंगे हमारे Mini Samosa. तो एक सीट उठा लेंगे और जो हमने मिक्सचर रेडी किया है मैदे और पानी का, इसको हम किनारी पे लगा देंगे। और जैसे हम समोसे के लिए सीट रेडी करते हैं वैसे ही आपने इसको रेडी कर लेना है। यदि आपके पास टाइम है तो सेम प्रोसीजर से आप समोसा भी बना सकते हो, उसके लिए आपने मैदे को गूंथना पड़ेगा। लेकिन यदि ब्रेड से बना रहे हो तो गूंथने वूंथने का झंझट नहीं करना पड़ेगा, मैदे को गूंथना पड़ेगा, फिर रेस्ट करवाने के लिए रखना पड़ेगा, तो उसमें टाइम लगेगा, थोड़ा लंबा प्रोसीजर हो जाता है। यदि आपको जल्दी में स्नैक्स बनाने हो तो आप ये बना सकते हो, बहुत क्रंची और टेस्टी बनते हैं एकदम से समोसे के जैसे ही। अच्छे से मैंने जो लगाया मैदे और पानी का घोल अच्छे से आपने लगाना है और हल्के हाथों से अच्छे से दबाते हुए चिपका देना है। अब हम इसमें डाल लेंगे हमारे ये रेडी किया हुआ मसाला। तो जितना मसाला आए, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, एकदम से ऊपर तक नहीं डालना है, इतना स्पेस आपने छोड़ देना है कि जब हम अच्छे से इसको मतलब चिपकाएं तो अच्छे से चिपकाने का स्पेस इसमें मिल जाए। ऊपर से फिर से हम इसको थोड़ा सा आट इससे मैदे और पानी वाले घोल से इसको थोड़ा सा वो कर लेंगे, कोट कर लेंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए। और किनारियों को अच्छे से दबाते हुए हम इसको एकदम से अब समोसे के जैसे ही शेप दे देंगे। और समोसे की शेप देने के लिए ऐसे आपने किसी भी प्लेन सरफेस पे रख देना है और जैसे मैं ऐसे कर रही हूँ ना, एकदम से उंगली से दबाते हुए ऐसे ही आपने कर देना है। इससे हमारे इसके एकदम से समोसे के जैसी ही शेप हो जाएगी। एक और मैं आपको अच्छे से करके दिखा देती हूँ कि आपने ऐसे ही सभी समोसा को रेडी कर लेना है। तो ऐसे ही मैंने सभी समोसों को कर लिया था रेडी। और हाँ, अब आपने यहाँ पे क्या करना है कि आपने पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देना। पाँच मिनट तो देखें तो वैसे भी हो जाएगी, यदि हम बनाने के बाद तेल गरम करने के लिए रखेंगे ना तो तब तेल गरम होने में तीन चार मिनट आराम से लग ही जाती है, तो पाँच मिनट ऐसे ही हो जाती है। तो पाँच मिनट के लिए मैं इनको रेस्ट करने के लिए रख रही हूँ। उससे पहले मैंने ना सबको अच्छे से फाइनल टच करके देख लिया कि सभी समोसे अच्छे से प्रॉपर शेप में बन गए हैं या नहीं। तो सभी Mini Samosa हमारे बन के हो गए हैं रेडी। इनको पाँच मिनट के लिए रख देते हैं। तो पाँच मिनट हो गई थी फ्रेंड्स, मैं वापस आई हूँ किचन में और गैस पे रख दी है कढ़ाई गरम होने के लिए। अब हम इसमें डालेंगे फ्राई करने के लिए कुकिंग ऑयल। जो भी ऑयल आप खाते हो वो डाल सकते हो, आप सरसों के तेल में भी इसे बना सकते हो। मैं इसे रिफाइंड तेल में बना रही हूँ। तेल को हमने होने देना है अच्छे से गरम। और इधर हमारे भुट्टे भी अच्छे से बॉईल हो गए थे।
तीन से चार सीटी मैंने इसको लगवा ली थी और ये एकदम से अच्छे से गल गए हैं। इन्हें तो हम बाद में खाएँगे। तेल हो गया है गरम, छोटा सा पार्ट मैंने यहाँ पे इसका डाल के देख लिया था कि तेल गरम हो गया है या नहीं। जब हमारा तेल अच्छे से गरम हो जाए तब हमने आंच को कर देना है मीडियम। एकदम से तेज़ आंच पे हमने हमारे समोसे को फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से तो एकदम से ये हो जाएंगे, मतलब ब्राउन हो जाएंगे, दिखेंगे कि एकदम से पक गए हैं, अंदर से वो सॉफ्ट रह जाएंगे, इतने क्रंची नहीं बनेंगे। तो एक साथ जितने आपके समोसा आए उतने आप इसमें डाल सकते हैं। अच्छे से इनको हिलाते हुए बहुत ही जल्दी ये फ्राई होके रेडी हो जाते हैं। साथ में मैंने अपने लिए रख दी है चाय बनने के लिए, मेरी चाय भी बनके हो गई है रेडी। तो समोसे भी रेडी हो गए हैं, तो सभी समोसों को निकाल लेते हैं और सेम प्रोसीजर से नेक्स्ट बैच के भी रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये समोसे ना बहुत ही लाजवाब बन के रेडी होते हैं और इन्हें बनाने में ना मुश्किल से सात से आठ मिनट लगते हैं। वीडियो शूट करते हैं तो फिर भी आपको पता है कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लग जाता है। वैसे यदि हम नॉर्मली घर पे बनाते हैं तो उससे भी कम टाइम लगता है। तो सभी समोसे बनके हो गए हैं रेडी और इधर हमारी चाय भी बनके हो गई है रेडी। तो मैंने चाय भी डाल ली है कप में। चलो गर्मा गर्म इसे इंजॉय करते हैं। तो उससे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि समोसे एकदम से जैसे हमने सरफेस पे रखे उनको सेट किया था ना, तो एकदम से सारे के सारे समोसे अच्छे से खड़े हो रहे थे। तो मैंने इनको डाल दिया है दूसरी प्लेट में। साथ में मैंने ले लिया है केचप। तो आप समोसों को अपने हिसाब से चाय के साथ, केचप के साथ या फिर ग्रीन चटनी के साथ, जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे खा सकते हो। मेरे को वैसे केचप वगैरह के साथ कम अच्छे लगते हैं, मैं ऐसे ही चाय के साथ खाना ज़्यादा पसंद करती हूँ। एक समोसा मैं आपको दिखा देती हूँ कि कितना क्रंची बना है। और ये देखिए चीज़ी भी कितना बना है। तो चीज़ सब में इक्वल नहीं डली थी, तो इसमें थोड़ी सी कम ही चीज़ थी। जिसमें चीज़ ज़्यादा थी वो ज़्यादा चीज़ी चीज़ी लग रहा था और जिसमें कम थी वो थोड़ा कम। आप बिना चीज़ के भी इसे बना सकते हो, बिना चीज़ के मतलब आलू से बना सकते हो, आलू मटर से बना सकते हो, जैसे आपको अच्छा लगे आप बना सकते हो। और फ्रेंड्स, ये बहुत ही लाजवाब बन के रेडी हुए थे। तो खड़े खड़े खाने में मज़ा नहीं आ, आ रहा था, तो चलिए बैठ के इन्हें इंजॉय करते हैं। और ये मेरी गुड़ वाली चाय, तो मैं गुड़ की चाय ही बनाती हूँ। तो चलिए अब बैठ के इसे इंजॉय करते हैं। तो बैठ के मैंने इन्हें आराम से और थोड़ी देर बच्चों के जैसे ना चीज़ चीज़ खेला भी मैंने। मेरी बेटी खेलती है, मम्मा देखो कितनी लंबी चीज़ निकल के आ रही है, मम्मा देखो कितनी लंबी चीज़ निकल के आ रही है। सच्ची में मज़ा आ रहा था ऐसा करने में। तो फ्रेंड्स, आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को करना सब्सक्राइब। और मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खाते रहिए, पीते रहिए, जुड़े रहिए मेरे साथ। Bye friends.